Hey guys, welcome to another episode of GTA 5। तो यार आज के एपिसोड के अंदर मैं बनने जा रहा हूँ बहुत तगड़ा सीक्रेट एजेंट। तो यार जल्दी से आ जाओ वीडियो में और आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। हाँ तो यार एट लास्ट यार डग्गन बॉस ने फ्रैंकलिन को किडनैप कर लिया था और जब मैं फ्रैंकलिन को बचाने के लिए उसके बेस में गया था तो यार वहां पर जाके डग्गन बॉस ने ना मेरे आगे एक बहुत बड़ी शर्त रखी थी। वो बोल रहा था कि यार अगर मैं एफआईबी बिल्डिंग में जाके वहाँ का सारा डाटा मिटा दूंगा और वहाँ पर जाके एक बहुत बड़ा ब्लास्ट कर दूंगा तो यार उसके बाद ये ट्रेवर और फ्रैंकलिन दोनों को छोड़ देगा। तो यार उसके बाद जाके मैंने वहाँ पर एक बहुत बड़ा ब्लास्ट कर दिया था जो कि यार सक्सेसफुली हो भी गया था। बाकी यार उसके बाद डायरेक्टली मैं आ गया था अपने इस शोरूम में। बाकी यार तुम देख पा रहे हो बैनी इस गाड़ी का इंटीरियर ठीक कर रहा है। तुम्हें पता है कि यार एट लास्ट अपन इस गाड़ी को डिलीवर करने गए थे लॉस सैंटोस के सबसे बड़े बिजनेसमैन को। तो यार उसने बोला था ये गाड़ी तो एकदम सही है पर यार इसका इंटीरियर ना इतना खास नहीं है, इस करके यार बैनी इसका इंटीरियर अच्छा कर रहा है। बाकी यार लास्ट वाली वीडियो में मैंने तुम्हें जो बाइक दिखाई थी उसको बैनी ने अच्छी तरीके से मॉडिफाई कर दिया है। तुम देख ही पा रहे हो ये बाइक तो एकदम यार स्कल बाइक बना दी है इसने, क्या लुक आ रही है। और उसके ऊपर ये जो इसने क्रोम पेंट करा है ये तो भाई क्या ही लग रहा है। तो यार जल्दी से जाके तुम कमेंट सेक्शन में मेरे को बता दो कि यार ये वाली बाइक तुम्हें कैसी लग रही है। और ये तो यहाँ पर स्पीडोमीटर ही लगाना भूल गया, खैर कोई दिक्कत नहीं है। अभी मेरे को जल्दी से शोरूम से निकलना होगा और डायरेक्टली जाना होगा लेस्टर के पास, क्योंकि यार वो ही मेरे को बताएगा कि यार अपना अगला प्लान क्या रहने वाला है। तुम्हें पता है कि यार अपन ने एफआईबी बिल्डिंग के अंदर बहुत बड़ा ब्लास्ट तो एट लास्ट कर दिया था, मतलब यार डग्गन बॉस ने जो अपने को डील दी थी ना वो तो अपन ने कंप्लीट कर दी थी। अभी डायरेक्टली यार मैं फ्रैंकलिन को छुड़ा के ले आऊंगा और साथ साथ में ट्रेवर को भी छुड़ा के ले आऊंगा। बाकी यार अभी जाके ना अपने को लेस्टर ही बताएगा कि यार अपने को वो हीरे कैसे चुराने हैं डग्गन बॉस के बेस से। बाकी यार जिस वाले बेस के अंदर अपन गए थे ना तुम्हें पता कि यार वहां पर अपन ने काफ़ी ढूंढा था और वहां पर तो अपने को कोई भी हीरे नहीं मिले थे। मतलब यह बात तो क्लियर हो चुकी है कि यार डग्गन बॉस ने जो भी हीरे रखे हैं ना वो उस वाले बेस में तो नहीं थे। बाकी यार यहाँ पर तुम देख पा रहे हो जो भी लोग आ रहे हैं रोड पे वो मेरी बाइक को देख के जा रहे हैं। बाकी यार सही में बोलना पड़ेगा लिटरली यार ये मेरी बाइक का व्यू कितना अच्छा आ रहा है और भाई ये क्रोम क्या ही लग रहा है। बाकी यार लेस्टर के साथ साथ मैंने उस डिटेक्टिव को भी लेस्टर के घर पे बुला लिया है। तुम्हें पता है कि यार जो भी प्लान डिटेक्टिव बनाता है ना वो कभी फेल हो ही नहीं सकता, मतलब उसका हर एक प्लान ना बहुत ही तगड़े लेवल वाला होता है। तो यार अभी डायरेक्टली मैं लेस्टर के घर पे ही चलता हूँ।
तो यार मैं ड्राइव करते करते ऑलमोस्ट पहुंच चुका हूं लेस्टर के घर वाली रोड पे। यहाँ से मेरे को लेफ्ट लेना है और यहाँ से सीधा जाके यार लेस्टर का घर आ जाएगा। और भाई यहाँ पर मैंने क्या ही टक्कर मारी है, खैर कोई दिक्कत नहीं है। और ये लेस्टर का घर भी आ चुका है। तो चलो यार ये वाली बाइक को मैंने यहाँ पर पार्क कर दिया। अभी जल्दी से जाके यार लेस्टर से पूछते हैं कि यार आगे अपने को क्या करना है। तो चलो यार सामने साइड पे लेस्टर खड़ा है और डिटेक्टिव भी यहाँ पर आ चुका है। तो यार मैं सोच रहा था कि यार पहले अपन जाके ना वो डायमंड चुरा लें, उसके बाद यार अपन जाके यार डग्गन बॉस से फ्रैंकलिन और ट्रेवर को छुड़ा लेंगे। पर यार ये बोल रहा है कि यार अपने को ऐसा नहीं करना, अगर अपन ने सारे डायमंड्स पहले चुरा लिए और ये बात डग्गन बॉस को पता लग गई ना, फिर तो यार वो ट्रेवर और फ्रैंकलिन दोनों को मार देगा, जो कि मैं बिल्कुल नहीं चाहता। तो पहले यार मेरे को अभी डग्गन बॉस के पास जाना होगा और उसको बोलना होगा कि यार उसकी सारी डील तो कंप्लीट हो चुकी है, वो ट्रेवर और फ्रैंकलिन को छोड़ दे ताकि यार अपन सेफ हो जाएं। उसके बाद जाके यार अपन सारी अपनी गोल्ड वाली डील, मतलब जो अपन ने प्रेसिडेंट के साथ करी है, वो अपन कंप्लीट कर लेंगे। तो चलो यार ये मैं गाड़ी में बैठ चुका हूँ, अभी जल्दी से यहाँ से निकलते हैं और डायरेक्टली चलते हैं डग्गन बॉस के पास। तो यार अभी शाम हो रही है, मेरे को जल्दी जल्दी डग्गन बॉस के बेस पे जाना होगा और जल्दी से यार वहाँ पर फ्रैंकलिन और ट्रेवर को छुड़ा के लेके आना होगा, क्योंकि यार तुम्हें पता है अगर वहाँ पर अपन ज़्यादा टाइम रुके तो यार डग्गन बॉस ना कोई ना कोई चालाकी कर सकता है, जो कि मैं चाहता बिल्कुल ना हो। पर यार ऐसी कोई चालाकी ना उसको नहीं करनी चाहिए। तुम्हें पता है कि यार उसने जो भी डील अपने को दी थी वो सारी डील तो अपन ने कंप्लीट कर दी थी, मतलब एफआईबी बिल्डिंग के अंदर अपन ने ब्लास्ट भी कर दिया और वहां पर जितने भी सर्वर्स थे ना उसको भी मैंने ब्लास्ट कर दिया था, ताकि यार वहां का सारा डाटा मिट जाए। तो फाइनली यार मैं वो रोड पे तो आ चुका हूँ जहाँ पर डग्गन बॉस का बेस था। बाकी यार यहाँ पर मैं थोड़ा कंफ्यूज हो रहा हूँ, मुझे लगता है कि यार डग्गन बॉस के बेस का रास्ता इधर से ही जाता है। हाँ तो यार इसी कच्चे रास्ते से मैं लास्ट टाइम गया था और मुझे क्यों लग रहा है कि यार मैं कहीं गलत जा रहा हूँ। एक मिनट मुझे देख लेने दो। तो यार रास्ता तो मेरे को यही लग रहा है, लास्ट टाइम मैं इसी रास्ते से ही आया था, पर एक मिनट यार ये रास्ता मुझे कुछ गलत लग रहा है। एक मिनट यहाँ से नीचे वाली साइड पे जो रास्ता जाता है, हाँ तो यार फाइनली इसी रास्ते से मैं गया था। तो यार यहाँ से मेरे को डायरेक्टली लेफ्ट लेना है और उसका बेस आ जाएगा। एक मिनट, ओ नो भाई क्या कर रहा हूँ यार, मेरी गाड़ी यहाँ पर ठुक गई। खैर कोई दिक्कत नहीं है। लेट्स कि इस गाड़ी में ना काफ़ी जान है, मतलब ये काफ़ी पुराने टाइम की बनी हुई है, तो यार इसको कुछ खास फर्क तो नहीं पड़ने वाला। और ऑलमोस्ट ये पुल भी आ चुका है जहाँ से मैंने लास्ट टाइम बहुत तगड़े वाला स्टंट करा था। तो यार मुझे लग रहा है कि यार ये वाली गाड़ी तो यहाँ से आगे नहीं जा पाएगी। तो यार डायरेक्टली मेरे को सामने वाली बिल्डिंग में जाना होगा, मतलब सामने वाली साइड पे जो तुम झोपड़ी देख पा रहे हो ना, इसके अंदर ही है डग्गन बॉस का बेस। तो यार डायरेक्टली जाके एंटर कर लेते हैं।
तो फाइनली यार ये मैं डग्गन बॉस के बेस के अंदर एंटर हो चुका हूँ। बेस तो नहीं बोल सकते एक्चुअली यार, ये तो कोई स्ट्रीट क्लब है। और यार यहाँ पर अभी कोई भी सिक्योरिटी नहीं दिख रही। मतलब लास्ट टाइम तो यार इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी थी। नहीं नहीं यार सामने वाली साइड पे बहुत ही ज़्यादा सिक्योरिटी है। और भाई यार यहाँ पर फ्रैंकलिन मेरे ऊपर एम क्यों कर रहा है यार, यहाँ पर क्या सीन चल रहा है? जल्दी से मैं फ्रैंकलिन से बात कर लेता हूँ। तो यार यहाँ पर एक बहुत ही गलत सीन हो चुका है। फ्रैंकलिन बता रहा है कि यार उसने डग्गन बॉस की गैंग ज्वाइन कर ली है। तो यार मुझे समझ नहीं आ रहा कि यार ऐसे कैसे हो सकता है। तुम्हें पता है कि यार फ्रैंकलिन तो मेरा बहुत ही लॉयल फ्रेंड था, और यार यहाँ पर तो इसने डग्गन बॉस की गैंग ज्वाइन कर ली है। तो यार मुझे लग रहा है कि यार पक्का ना डग्गन बॉस ने इसको बहुत तगड़ा लालच दिया है, जो कि यार बहुत ही गलत बात है। और यार यहाँ पर मेरे को क्या करना है बिल्कुल समझ नहीं आ रहा। पर यार यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि यार अगर अपने को ट्रेवर को छुड़ाना होगा ना तो यार अपने को प्रेसिडेंट की बॉडी को मार के यहाँ पर इनको लाके देनी होगी। तो यार ये क्या करना चाहते हैं मेरे को अभी कुछ भी समझ नहीं आ रहा। पर यार गलत बात तो यहाँ पर ये हो चुकी है कि यार फ्रैंकलिन ने ज्वाइन कर ली है डग्गन बॉस की आर्मी। तो यार यहाँ पर यार अगर ट्रेवर ये सब करता तो मैं मान भी लेता। तुम्हें पता है कि यार ट्रेवर ने अपने को काफ़ी टाइम पहले भी धोखा दिया है, पर यार अपने को इस बार धोखा मिला है फ्रैंकलिन से। तो यार अभी यहाँ पर जल्दी से मेरे को निकलना होगा और जाके यार ये सारी बात मेरे को बतानी होगी लेसर को। वही कोई तगड़ा सा प्लान निकालेगा कि यार अपने को क्या करना चाहिए। तो यार यहाँ पर मैं किसी भी बंदे को मार नहीं सकता, कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि यार मेरा जो लॉयल फ्रेंड है फ्रैंकलिन, ये जा चुका है यार डग्गन बॉस की आर्मी में, जो कि यार यहाँ का सबसे गलत सीन हो चुका है। बाकी यार जो काम आज फ्रैंकलिन ने कर दिया है ना, ये काम मैंने बिल्कुल भी फ्रैंकलिन से तो एक्सपेक्ट नहीं किया था। पर कोई दिक्कत नहीं यार, अभी डायरेक्टली मैं लेसर के पास चलता हूँ और उससे जाके पूछता हूँ कि यार अपने को क्या करना चाहिए। तो चलो यार ये मैं डग्गन बॉस के बेस से बाहर आ चुका हूँ। अभी डायरेक्टली मेरे को लेसर के घर जाना होगा और उसको जाके ये सारी कहानी बतानी होगी। बाकी यार लेसर तो बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकता कि यार फ्रैंकलिन ने अपने साथ ऐसा कर दिया। बाकी यार तुम जल्दी से जाके मेरे को कमेंट सेक्शन में बता दो कि मेरे को आगे क्या करना चाहिए। तो यार जल्दी से मेरे को इस गाड़ी को यहाँ से निकालना होगा, पर यार मुझे नहीं लगता कि यार ये गाड़ी यहाँ से निकल पाएगी, क्योंकि यार तुम देख पा रहे हो ये गाड़ी बहुत गंदे तरीके से यहाँ पर अड़ चुकी है। तो फाइनली यार ये गाड़ी काफ़ी मुश्किलों के बाद मैंने निकाल ली। बाकी यार मुझे लग रहा है कि यार फ्रैंकलिन को ना इसने हिप्नोटाइज किया हुआ है। हिप्नोटाइज मतलब यार एक ऐसी टेक्निक होती है जिसके अंदर बंदे को अपने वश में कर लेते हैं, और फ्रैंकलिन भी यार डग्गन बॉस के वश में जा चुका है। मतलब यार फ्रैंकलिन वही कर रहा है जो कि यार डग्गन बॉस उसको कह रहा है। वैसे तो यार मुझे पता है कि यार फ्रैंकलिन ना ये सब पैसों के लिए तो कभी भी नहीं कर सकता। बाकी यार डग्गन बॉस ने मेरे को वार्निंग दी है, अगर यार मैं प्रेसिडेंट को मार के एक महीने के अंदर अंदर इसको लाके नहीं दूंगा।
ये फ्रैंकलिन और ट्रेवर को तो मारेगा ही, और साथ में यार ये जो मेरा शोरूम है इसके अंदर भी आग लगा देगा। तुम्हें पता है कि यार अभी लॉस सैंटोस के अंदर मेरी कोई भी आर्मी नहीं है जिससे यार मैं जाके इससे बदला ले सकूं। तो यार अभी मेरे को कुछ भी समझ नहीं आ रहा कि यार मेरे को क्या करना चाहिए। तुम जल्दी से जाके कमेंट सेक्शन में मेरे को बता दो कि यार आगे मेरे को क्या करना चाहिए। तो चलो यार लेस्टर के घर तो मैं पहुंचने वाला हूं, यहाँ से राइट और लेफ्ट लेके डायरेक्टली मैं लेस्टर के घर पहुंच जाऊंगा। बाकी यार यहाँ पर इतनी ज़्यादा गाड़ियाँ कहाँ से आ गई? तुम्हें पता है कि यार इस एरिया के अंदर इतने ज़्यादा बंदे तो नहीं रहते थे। खैर छोड़ो यार, अभी डायरेक्टली चलते हैं लेस्टर के पास और उसको जाके मैं ये सारी कहानी बता देता हूँ। वैसे यार वो बिलीव नहीं करेगा और यहाँ पर तो यार लेस्टर ही नहीं है, जल्दी से लेस्टर के आने की वेट कर लेते हैं। तो यार ये सारी बात मैंने लेस्टर को बता दी है। ये बोल रहा है कि यार अपने पास अभी कोई भी ऐसा आइडिया नहीं है जिससे अपन पता लगा सके कि यार फ्रैंकलिन हिप्नोटाइज हुआ है या फिर नहीं। बाकी यार ये तो एकदम शौक हो चुका है ये सुन के कि यार फ्रैंकलिन ने डग्गन बॉस की आर्मी ज्वाइन कर ली है। पर यार इस मामले में अपन अभी कुछ भी नहीं कर सकते। पर यार अभी ना अपने को वो डायमंड वाली डील कंप्लीट करनी होगी जो कि यार अपने को प्रेसिडेंट ने दी थी। तो यार अभी प्रेसिडेंट की कॉल आई थी, मैंने उनको बता दिया है कि यार ये डील कंप्लीट करनी ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो यार वो बोल रहा है कि यार वो हमारी कुछ हेल्प कर सकते हैं, तो यार वही हेल्प लेने के लिए ना अपने को डायरेक्टली अभी व्हाइट हाउस जाना होगा और फिर ही देखते हैं कि यार वो अपनी क्या हेल्प करने वाले हैं। तो यार अपने को यहाँ से निकलना होगा और जल्दी से जाना होगा प्रेसिडेंट के मेंशन में। बाकी यार जो सामने वाली साइड पे गाड़ी खड़ी है, देखने में ये कितनी ओपी लग रही है। मानता हूँ कि यार इसकी थोड़ी लुक्स वगैरह गंदी हुई पड़ी है, पर यार देखने से तो यार ये लग रहा है कि यार ये गाड़ी ना किसी किंग की है या फिर तगड़े बंदे की है। तो यार ये गाड़ी यहाँ पर क्या कर रही थी मेरे को तो नहीं पता और लेस्टर को भी नहीं पता। खैर यार ये सारी बातें छोड़ो, अभी अपने को डायरेक्टली प्रेसिडेंट के पास ही जाना होगा। बाकी यार लेस्टर बोल रहा है कि यार फ्रैंकलिन के मिलने से ना डक्कन बॉस और पावरफुल हो जाएगा। तो यार ये बोल रहा है कि यार अभी एक ही बंदा है लॉस सैंटोस के अंदर जो कि हमारी हेल्प कर सकता है, वो है प्रेसिडेंट। तो यार ये सारी बातें जाके अपने को प्रेसिडेंट को बतानी होंगी, फिर वो देखते हैं कि यार वो फ्रैंकलिन वाले मैटर में हमारी हेल्प करते हैं या फिर नहीं। तो यार काफ़ी तेज़ ड्राइव करते ऑलमोस्ट मैं प्रेसिडेंट के मेंशन के सामने पहुंच चुका हूं। तो यार इस गाड़ी को मेरे को साइड पे पार्क करना होगा और डायरेक्टली जाके प्रेसिडेंट से मिलना होगा। बाकी यार यहाँ पर सिक्योरिटी तो काफ़ी टाइट ही लगी हुई है और सामने वाली साइड पे कुछ स्पीच चल रही है प्रेसिडेंट की। तो यार स्पीच ख़त्म होने का टाइम लूँ नहीं नहीं यार मेरे को जल्दी से अपने को अर्जेंटली जाके ना प्रेसिडेंट को अभी ही मिलना होगा। तो यार जल्दी से मैं प्रेसिडेंट से बात कर लेता हूँ।
तो यार प्रेसिडेंट से मैंने बात कर ली है, वो बोल रहे हैं कि यार डग्गन बॉस के बेस से ये डायमंड चुराना एक बंदे के बस की बात तो नहीं है। तो यार यहाँ पर मेरे को कोई गैंग मेंबर अरेंज करने होंगे या फिर यार पुलिस की सिक्योरिटी चाहिए होगी। तो यार तुम्हें पता है कि यार लॉस सैंटोस के अंदर मेरे पास अभी कोई भी गैंग नहीं है। तो यार मैं सोच रहा हूँ कि यार यहाँ पर अपन को कुछ पुलिस सिक्योरिटी मिल जाए। और यार यहाँ पर प्रेसिडेंट बोल रहे हैं कि यार किसी भी नॉर्मल बंदे को पुलिस सिक्योरिटी तो नहीं मिलती, क्योंकि यार तुम्हें भी पता है किसी भी इलीगल काम के लिए अपने को सिक्योरिटी तो बिल्कुल नहीं मिल सकती। तो यार ये बोल रहे हैं कि यार अगर मेरे को पुलिस सिक्योरिटी चाहिए तो यार मेरे को बनना होगा आई ट्रिपल ए का सीक्रेट एजेंट। तो यार उसके बाद मेरे पास सिक्योरिटी भी आ जाएगी और मैं लॉस सैंटोस में जो चाहूँ वो कर सकता हूँ। मतलब अपने को यार पहले तो यार ये डायमंड्स चुराने हैं, मतलब हमारा मेन मोटिव तो यही है कि यार अपन जल्दी से जल्दी ना डायमंड्स चुरा पाए। तो फाइनली यार मैं उसी रोड पे आ चुका हूँ जहाँ पर उस एजेंसी की बिल्डिंग है। बाकी यार वो बिल्डिंग ये सामने वाले साइड पे है। हाँ तो यार ये बिल्डिंग मेरे को मिल चुकी है। अभी जल्दी से मेरे को ये गाड़ी को साइड पे पार्क करना होगा और अंदर जाके मैं बन जाऊंगा आई ट्रिपल ए का एजेंट, जिसके पास काफ़ी तगड़ी पावर्स होती हैं। तो यार जल्दी से बिल्डिंग के अंदर एंटर कर लेते हैं। तो यार यहाँ पर मेरे को समझ नहीं आ रहा कि यार एंटर कहाँ से करना है। हाँ तो यार मुझे अभी याद आया, इस बिल्डिंग की एंट्री नीचे वाले साइड से है। तो चलो यार इस गेट से जल्दी से मैं एंटर कर लेता हूँ। तो चलो यार इस बिल्डिंग के अंदर एंटर हो चुका हूँ। वैसे तो यार इस बिल्डिंग के अंदर ना कोई भी नॉर्मल बंदा विदाउट चेकिंग के नहीं आ सकता, पर यार तुम्हें पता है कि यार मेरे को तो प्रेसिडेंट ने यहाँ पर भेजा है, तो यार यहाँ पर किसी भी बंदे ने मेरी चेकिंग नहीं करी। तो यार जल्दी से इस एजेंट से मैं अपनी सारी पावर्स भी ले लेता हूँ और अपनी ड्रेस भी इनसे ले लेता हूँ। तो चलो यार माइकल ने अपनी ये एजेंट वाली ड्रेस डाल ली है और ये ड्रेस डाल के माइकल कितना ओपी लग रहा है। बाकी यार तुम नीचे वाली साइड पे देख पा रहे हो कितने बड़े बड़े सर्वर्स लगे हैं। तो यार मैंने तो बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि यार ये बिल्डिंग के अंदर इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी और इतने ज़्यादा सर्वर्स होंगे। खैर यार ये सारी बातें छोड़ो, अभी डायरेक्टली ऊपर ही चलते हैं। तो फाइनली यार इस बिल्डिंग के पार्किंग में आ चुका हूँ जहाँ पर मेरे को मेरी सारी सिक्योरिटी मिलने वाली है। तुम देख पा रहे हो यहाँ पर तकरीबन कोई पाँच पाँच गाड़ियाँ आ चुकी हैं जो कि हमेशा मेरे साथ ही रहेंगी और इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी मेरे को सिक्योर करेगी। तो चल ऐसे फटाफट से गाड़ी में बैठ जा, अपन यहाँ से निकलते हैं और जाके प्लान बनाते हैं कि यार वो सारे डायमंड्स अपन कैसे चुराएंगे। बाकी यार माइकल इस गाड़ी के अंदर बैठ के ना पूरी चौड़ में आ चुका है। मतलब माइकल को वो पुराने दिन याद आ रहे हैं जब वो प्रेसिडेंट हुआ करता था, उसके साथ इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी हुई करती थी। मतलब यार क्या ही वो दिन थे।
बाकी यार यहाँ पर लेस्टर भी पीछे बैठ के ना अपनी पूरी मालिकों वाली फील ले रहा है। तो चलो यार इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। अगर तुम्हें ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और घंटा आइकन दबा देना। खुश रहो, आबाद रहो, मिलते हैं अगली वीडियो में।